फतिल पूर योपी, जला समवादबाता रिजवान उपदीन, स्यग दिवार भर भरा कर गिरी, बो की मौत एंक फतिल पूर जले में तीन बुनों से हो रही बारिश लोगों के ओपर आफ़क बन कर तूट रही है गाजिपूर थानक शेत्र के बनपूर गाउंग में बारिश की वज़े से मकान की दिवार भर भरा कर गिर पढ़ी हाथसे में तीन साल के भतीजे की मौके पर मौत हो गई, जबकि गंभी रूप से घायर चाचा को इलाज के लिए जला अस्पता लेकर पहुँचे जहां डॉक्तरों ने उसे मुट गोशित कर दिया, बता भी की मुटक लवकुश अपने तीन साल के भतीजी प्रीप को लेकर दुकान सामान लेने के लिए गया था और दुकान से सामान लेकर वापस लोट ही रहा था कि तब ये बारिश की वज़े से पूरी तरीके से बीग चुकी मकान की दिवार सड़क की तरफ भरभरा कर गेर पढ़ी, हाथ से ने वो लोगों की मौत से परिजनों में हर कम्प मच गया बही पुलिस ने दोनों की शर्व को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए ब्लेचती हुए मामले में जाज परपार शुरू कर दी है बताभी कि जले में तीन दुनों से हो रही बारिश की वज़े से लोगों का बुरा हाल है अच्छा किसके धर की दिवाल फटी थी? अच्छा वही गाउं पर लेकर किस गाउं की घटा है? सुनदी गाउं की अच्छा क्या लाम है इनका? किते लोग थे ये साथ में? फिर कौन कौन गहा लुगा है? क्या लाम है बतीजे का? क्या लाम था? प्रीद अच्छा प्रीद कहा है अभी? प्रीद कुछा लाम है? अच्छा लाम था लाम ही खत्त हो गया थे लुगाए थे? दुपार अजिसा फिर? फिर वहां से लोगते हूं दुपाल फट गई और ये हमारे लड़ता है और ये जप जिए लाम पिर क्या हुआ अभी कहा लेकर आए? अच्छा आप को ने हैं उनके? हम उनके बाई हैं कहा के रहने वाले हैं लगोज़